Hello friends, welcome to Knowledge Hub. दोस्तों, आज हम जानेंगे मधुमेह या शुगर के कुछ घरेलू उपचारों के बारे में। तो शुरू करते हैं। मधुमेह में प्यास अधिक होने पर पानी में नींबू निचोड़कर पीने से काफ़ी लाभ होता है। नित्य प्रातः नींबू पानी पीते रहें। आंवले का ताज़ा रस मधुमेह के रोगियों के लिए बहुत ही लाभप्रद होता है। इसके सेवन से रक्त में शक्कर बनना कम हो जाता है। आंवला पाउडर एक चम्मच दो बार पानी या दूध से फेंकी लेने से मधुमेह में काफ़ी लाभ होता है। पंद्रह पत्ते बिलपत्तर और पाँच काली मिर्च दोनों को पीसकर इनकी चटनी बना लें। फिर एक कप पानी में घोल कर पीने से मधुमेह में काफ़ी लाभ होता है। पेशाब और रक्त में शक्कर आना बंद हो जाता है। ये लंबे समय तक एक या दो साल लेने से स्थायी रूप से मधुमेह ठीक हो जाता है। मधुमेह के लिए टमाटर बहुत लाभदायक है। टमाटर की खटाई शरीर में शक्कर की मात्रा घटाती है। मूत्र में शक्कर जाना धीरे धीरे कम हो जाता है। सूखे आंवले और जामुन की गुठली समान मात्रा में पीस लें। इसकी दो चम्मच नित्य प्रातः भूखे पेट पानी के साथ फेंकी लें। इससे मधुमेह में काफ़ी लाभ होगा। प्रातः भूखे पेट एक गिलास छाछ पिएं। इसके बाद तत्काल ही टमाटर का एक गिलास रस पिएं। तीन सप्ताह इस तरह सेवन करने से शुगर सामान्य हो जाएगी। डायबिटीज़ में मीठा खाने की तीव्र इच्छा होने पर शक्कर के स्थान पर अति अल्प मात्रा में शहद लेकर मूत्र में शक्कर आने गुर्दे के पुराने रोगों से बच सकते हैं। आम और जामुन की गुठली की गिरी और भुनी हुई छोटी हर तीनों समान मात्रा में मिलाकर पीस लें। इस मिश्रण की एक चम्मच नित्य दो बार छाछ के साथ फेंकी लें। इससे मधुमेह में काफ़ी लाभ होगा। मधुमेह में दो चम्मच कूटी हुई दाना मेथी और एक चम्मच सौंफ रात को 200 ग्राम पानी में भिगोकर प्रातः पानी छानकर पिएं। इस विधि से गर्म प्रकृति के रोगी मेथी का सेवन करें। इससे मधुमेह में काफ़ी लाभ मिलता है। आधा कप करेले के रस में आधा नींबू निचोड़ें, आधा चम्मच राई व स्वादानुसार नमक तथा चौथाई कप पानी मिलाकर नित्य दो बार पीने से मधुमेह में काफ़ी लाभ होता है। दाना मेथी के सेवन से मधुमेह ठीक हो जाता है। इसके सेवन की मात्रा 100 ग्राम तक प्रति खुराक है। इसे किसी भी तरह सब्जी बनाकर, पीसकर आटे में मिलाकर रोटी बनाकर दानों की फेंकी किसी भी तरह ले सकते हैं। मेथी रेशेदार भोज्य पदार्थ है। चार चम्मच दाना मेथी की नित्य तीन बार फेंकी लेने से रक्त में ग्लूकोज की बड़ी मात्रा पर नियंत्रण हो जाता है।
यदि मधुमेह की कोई औषधि ली जा रही हो तो उसके साथ दाना मेथी लेने से शीघ्र ही लाभ होता है। Okay friends, thanks for watching this video.